दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल Net-Edu पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं nagrikaran kya hai, nagrikaran की परिभाषा क्या है और nagrikaran की क्या-क्या विशेषताएं हैं, इसके बारे में आज हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर अच्छे से समझना है तो। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि nagrikaran है क्या। ठीक है, तो nagrikaran वह प्रक्रिया है जिसमें गांव नगरों में परिवर्तित होते हैं। मतलब अगर गांव जो है वो नगर में परिवर्तित होता है, उसी प्रक्रिया को हम लोग nagrikaran कहते हैं। इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप किसी भी देश की जनसंख्या में वृद्धि होने लगती है। nagrikaran नगरीय बनने की एक प्रक्रिया है। इसका तात्पर्य व्यक्तियों अथवा सामाजिक प्रक्रियाओं को नगरीय क्षेत्रों के अनुरूप बनाना है। जैसे देखिए, अगर मान लीजिए कोई गांव है, ठीक है, कोई गांव है तो वहाँ पर जनसंख्या में अगर वृद्धि होने लगी बहुत ज़्यादा और वो धीरे-धीरे अगर डेवलप होने लगा तो उसको हम लोग कहेंगे nagrikaran. ठीक है, या अगर नगर की संख्या मान लीजिए भारत में दो है, ठीक है, और कुछ सालों बाद नगरी नगरों की संख्या जो है दस हो गई, ठीक है, दस हो गई, तो उसे भी हम लोग कहेंगे nagrikaran. ठीक है, जनसंख्या नहीं बढ़ रहा है कोई बात नहीं, लेकिन नगरों की संख्या बढ़ रहा है तब भी वो nagrikaran ही होगा। ठीक है, इसको दो तरह से परिभाषित कर सकते हैं, जैसे कि नगरों में बढ़ने वाली जनसंख्या की प्रक्रिया को nagrikaran कहते हैं। ठीक है, या नगरों में जब जनसंख्या वृद्धि होती है तो उसको कहते हैं nagrikaran, या फिर नगरों की संख्या में वृद्धि होती है तब भी उसको कहते हैं nagrikaran. अब चलिए हम लोग जानते हैं nagrikaran का आशय नगरीय क्षेत्रों की जनसंख्या नगरीय प्रक्रियाओं में वृद्धि होना है। कुछ प्रमुख विद्वानों ने इसे परिभाषित करते हुए लिखा है कि क्या लिखा है, चलिए उसको हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले परिभाषा दिया है श्रीनिवास जी ने, और श्रीनिवास जी ने बताया है कि nagrikaran से आशय केवल संकुचित क्षेत्र में अधिक जनसंख्या से नहीं होता, बल्कि सामाजिक आर्थिक संबंधों में परिवर्तन होता है। जैसे श्रीनिवास जी ने कहा है कि nagrikaran वह नहीं है जिससे कि जनसंख्या एकदम बढ़ते रहे, मतलब जनसंख्या बढ़ना ही nagrikaran नहीं है, बल्कि वहाँ का सामाजिक आर्थिक स्थिति भी परिवर्तित होना चाहिए, तो उसे हम लोग nagrikaran कह सकते हैं। ये श्रीनिवास जी ने कहा है। अब बरगेल जी ने क्या कहा है कि हम ग्रामीण क्षेत्रों को नगरीय क्षेत्रों में बदलने की प्रक्रिया को nagrikaran कहते हैं। अगर गांव का क्षेत्र है वो नगर में परिवर्तित हो रहा है, शहर जैसा बन रहा है, तो उसको हम लोग nagrikaran कहते हैं। एक और विद्वान है एंडरजन तथा ईश्वरन, ठीक है, इन्होंने क्या कहा है, ये दोनों ने क्या कहा है कि साधारण रूप में नगरीय विकास के सुंदर रूप में ही नगरीकरण शब्द का उपयोग किया जाता है और इसका अर्थ होता है कि व्यक्तियों द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में नगरीय आवास की ओर बढ़ना, व्यक्तियों द्वारा कृषि कार्य के स्थान पर गैर कृषि कार्यों का ग्रहण करना। देखिए, अगर कोई गांव है, ठीक है, वहाँ पर जनसंख्या भी बढ़ रहा है, आर्थिक और सामाजिक स्थितियों में भी सुधार हो रहा है और वहाँ के लोग धीरे धीरे गैर कृषि कार्य कर रहे हैं, मतलब कृषि को छोड़ रहे हैं, तो उसको भी नगरीकरण कहा जाएगा, ठीक है, एंडरजन तथा ईश्वरन के अनुसार। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि नगरीकरण की विशेषताएं क्या हैं। देखिए, नगरीकरण की विशेषताएं जो हैं, सबसे पहला विशेषता है कि नगरीकरण ग्रामों के नगरों में बदलने की प्रक्रिया का नाम है। अगर गांव नगर में बदल रहा है तो उसे नगरीकरण कहते हैं, ये विशेषता है इसकी। और नगरीकरण में लोग कृषि कार्यों को छोड़कर अन्य कार्य करने लगते हैं। नगरीकरण जब होने लगता है तो कृषि कार्य लोग छोड़ने लगते हैं, ठीक है, लोग कृषि करना छोड़ने लगते हैं, गैर कृषि कार्य करने लगते हैं। नगरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें लोग गांव छोड़कर शहरों में निवास करने लगते हैं, जिससे शहरों के विकास एवं प्रसार में वृद्धि होती है। अगला पॉइंट है, नगरीकरण जीवन जीने की एक विधि है जिसका प्रसार शहरों से गांव की ओर होता है। Nagrika नगरीय जीवन जीने की विधि को नगरीयता अथवा नगरवाद कहते हैं। अगर आप नगरीय जीवन जी रहे हैं तो वो नगरवाद है, ठीक है। नगरवाद केवल गांवों नगरों, देखिए नगरवाद केवल नगरों तक ही सीमित नहीं होता, बल्कि गांव में रहकर भी लोग नगरीय जीवन विधि को अपना सकते हैं। अगला है, उपरोक्त विवरण से यह स्पष्ट होता है कि नगरीकरण का अर्थ केवल ग्रामीण जनसंख्या का शहर में आकर बसना अथवा भूमि से संबंधित कार्यों के स्थान पर अन्य कार्यों में अपने को लगाना ही नहीं है। लोगों का नगर में आकर रहने लगना नगरीकरण नहीं हो जाता। ग्रामीण व्यक्ति भी जो कि ग्रामीण व्यवसाय त्यागते नहीं हैं, नगरीय हो सकते हैं यदि वह नगरीय जीवन शैली, मनोवृत्ति, मूल्य, व्यवहार और दृष्टिकोण को अपना लेते हैं। ऊपर दिए गए जितने भी बातें हैं उससे पता चलता है कि केवल न जनसंख्या बढ़ा लेना या कृषि कार्य को छोड़ देना या कृषि को त्याग देना, यह सभी नगरीकरण नहीं है, बल्कि गांव में भी नगरीकरण हो सकता है। कैसे? अगर नगरीय जीवन शैली जीने लगे लोग, अगर उनकी मनोवृत्ति बदल जाए, नगरीय जीवन जैसी हो जाए, मूल्य, व्यवहार, दृष्टिकोण सभी नगरों के लोगों जैसे हो जाए, तो वो भी नगरीकरण ही होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि जनसंख्या बढ़ गया या कृषि छोड़ दिए तो नगरीकरण हो गया, ऐसा नहीं है।
न, जो कृषि करते हुए भी नगरीकरण हो सकता है। उद्योग की स्थापना के साथ भारत में नगरीकरण की प्रक्रिया में भी तेजी आई है। वर्तमान में 5470 कस्बे एवं 35 महानगर हैं। इनमें से प्रत्येक की जनसंख्या 10 लाख से भी अधिक है। भारत में नगरीकरण की प्रक्रिया ने समाज एवं जनजीवन को बहुत प्रभावित किया है। इसके परिणाम स्वरूप एक तरफ अनेक सुविधाएँ प्राप्त हुई हैं तो दूसरी तरफ कई सामाजिक, आर्थिक एवं समस्याओं को भी पनपने का मौका मिला है। मतलब नगरीकरण होने से कई सुविधाएँ भी आई हैं और कई व्यवस्था भी हुआ है और लोगों के जीवन में भी सुधार हुआ है, लोगों का जीवन भी बहुत प्रभावित हुआ है। लेकिन कुछ सकारात्मक प्रभाव पड़े हैं तो कुछ नकारात्मक प्रभाव भी पड़े हैं, यानी नगरीकरण से कुछ समस्याएँ भी उत्पन्न हुई हैं। समस्याओं के बारे में हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आज के वीडियो में केवल इतना ही। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे कि नगरीकरण क्या है। चलिए एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। नगरीकरण किसे कहते हैं? तो नगरों में नगरों में अगर जनसंख्या की वृद्धि होती है या किसी भी इलाके में जनसंख्या की वृद्धि होती है या वहाँ की सामाजिक आर्थिक स्थिति परिवर्तित होता है तो उसको हम लोग कहेंगे नगरीकरण, ठीक है। या नगरों की संख्या में भी वृद्धि होने लगता है तो उसको भी हम लोग नगरीकरण कहेंगे। ये समझ गए? तो यहाँ तक कोई डाउट है अगर तो कमेंट कर सकते हैं, वरना समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अगले मिलते हैं अब आगे नए टॉपिक के साथ। नए टॉपिक में हम लोग आगे अगले वीडियो में हम लोग जानेंगे कि नगरीकरण से क्या समस्याएँ हो सकती है।